आप सभी का सवागत है हमारे आज के इस वीडियो में तो दोस्तो फर्स्ट अफॉल सौरी हमने कई दिनों से हाँ पर यूट्यूब चैनल पर वीडियो नहीं डा लेते प्रॉपर अनालिजिस से साथ में उपको बताऊंगा कि किस तरह से आप बड़े मूव यहाप एक्चर कर सकते हो एक चोटे से इंडिकेटर के हेल्प से और सादा हम इसे कॉंप्लिकेट नहीं करेंगे सिंपल फिबुना की और आरे से के बेसिस पे कैसे आप यहां पर मार्केट क्या लगता है आपने पता कर सकते हो तो क्या होगा जैसे कि आज मैं अपलोड कर रहा हूँ यह वीडियो 9 होजे क्या सपस सो मार्केट स्टार्ट होने से पहले मैं अपलोड करूंगा तो आज क्या होगा मार्केट में वो भी मैं आपको एक आउट्लूग याप पर जरूर दूगा चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो के शार्थ तो फर्स्ट आप आपर देख सेक्ट तो डेली टाइम फ्रेम में कल यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा डाउंपल है बहुत इंपॉर्टन सबी ट्रेडर्स आपर वेट कर रहेते हैं एक मार्केट में आप एक साइड मॉमेंट हमें देखने मिलेगा है बट नहीं मार्केट में लोगों को बहुत जादा ट्रैप किया अब ऐसे ट्रैप किया मैं आपको यहाँ पर फायर टाइम से लेकर लोर जाल चुका हूँ हमारे वीडियो हमारे पटिकलर यूट्यूब चैनल के उपर अगर आपको नहीं पता क्या रसे स्ट्रैडिजी क्या है डाइवर्जन्स क्या पहले जाकर वीडियो जरूर देखिए आई बटन में उसके लिंक में आपको प्रोवाइड कर दोंगा अब इस अगर आपने देखा होगा जब मार्केट ओपन हुआ था पॉसिटिव तो पोपनिंग गेने के बाद मार्केट थोड़ा सा ऊपर गया अब सब्सक्राइब यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर ओपन हुए डिरेक्टी कल यहाँ पर क्लोज हुआ था तो गप अपनिंग सब्सक्राइब यहां पर एक कल यह थोटिव कंडल है और यहां पर कल ग्लोज हुआ तो यह मुमेंटम हमें कल देखने मिला था रसका तो अटलमार्केट गया सबी को पाउसिटी सेंटिमेंट दिखाया कि यह पॉजिटी मार्केट दा सकता है देट स्लोग ब्रेक यशा लिए कि रिक क्या पर बर बड़े चाया काँ nhất तो वो अपने हैं आपर क्या जरूर करना चाहां कीं चाहिए कि Comics डिसकर रहा है वो इस करों करें है स्ल difer Jessie बैसिस पर देखिंगे कि मार्किन यहां इमोसा ब्राइव है मार्केट का सेंटिमेंट कही नेगेटिव बना हुआ है इसके पहले आप देखोगे मार्केट साइड बेज में ही चल रहा था इस रेंज को मार्केट सा नेगेटिव में को ब्रेक खिया है यहां पर मार्केट पेले में मूव कर रहा था आप देखोगे प्रॉपर एक रेंज में था रेंज ब्रेक आपर करना चाहूंगा औक इस तरह से आपर मैं एक trend line ड्रॉप करना चाहूंगा better way मैं मैं आपको 60 minute time पर यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से आपको trend line यहाँ ड्रॉप करती है तो आपको clear understanding मिले trend line कैसे ड्रॉप करना उस तभी video है आप यह learning videos का ले देखिए so that आपको और यहाँ पर clear understanding मिले है हर एक चीज को लेकर हर एक चीज आपको एकदम से clear होनी किये तो ही आप एक proper analysis एक proper overview बना पाऊगे लेकर तो आप दिख सकते है यहाँ से यह trend line मैं ड्रॉप किया है as you can see it clearly अब लिख सकते है यहाँ पर मैंने यह trend line परिकुलर्ली हाँ पर ड्रॉप किये 60 minute time frame है so अब आपको लिखे चलूँगा आपर 5 minute time frame पर 5 minute time frame पर जाने से पहले daily time frame पर चलते है और Fibona की retracement में आपको बताना चाहूँगा Fibona की retracement जो इस previous trend थी its trend के basis फर्स्ट आपर मार्क करता है पूरी trend के basis पर तो आप सिर्ट कहीं न कहीं market 38.2% परेट कर रहा है अब यह ऐसा level होता है जहां पर से हमें trend continuation देखने मिलता है अगर हमें positive sentiment देखने मिलता है अगर हमें आप पर particularly एक आप पॉजितिव मूव में देखने मिलता है trend reversal हमें देखने मिलता है तब आपको यहां से trend continue होते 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 दिस्तों देखने मिल सकते है और हमारा market previous high को भी break कर सकता है 18,925 जा फिर रेंज में retrace करेगा कुछ दिनों के लिए दोनों possibility है अगर यहां पर market sustain नहीं कर पाता मान लीजिए यहां पर market sustain नहीं कर पाता तो next जो आपका support होगा वो होगा 50% हा market directly यहां पर आएगा support लेगा क्योंकि आप पहले भी market यहां पर support ले चुका है तो ज्यादा chances है कि यहां पर support लेके दुबार है आपर bounce back करें अगर इसे भी break कर देता है तो for short जो हमारा golden ratio होता है 61.8 बहुत important level होता है इसे break करना थोड़ा सा मुश्किल होता है तो यहां पर आपको support लेके तो maximum downfall जो आपको देखने मिल सकता है इस 16,580 रुपीज का यह तो मैंने आपको एक long term प्रस्पेक्टिव से मैंने आप पर नजरिया बता है market का कि दो तीन सी चार मैने में यहां पर market का लगता है वो मैंने आप पर बताया अब इसी के साथ सच यह short term trend है यहां पर आप देखिए यहां पर हमें क्या बोल रहा है market तो market average 61.8% के level पे आ चुका है आप देखिए दो बार तीन बार इस लेवल को ब्रेक कर रहे का ट्राइ किया बट ब्रेक नहीं कर पा रहा है अगर इसे ब्रेक कर देता है market तो second level आपका होगा 17,200 के आसपस आप देख सेक्तों 17,260 देन फाइनली आपका 100% का level होगा 16,765 100% थोड़ सा मुच्किला थोड़ा थोड़ा time लगेगा उचके अंदर क्यूक्त अगर सब्सक्राइब तो फॉर्ट और आपका यह लेवल आपको देखने को मिल सकता है 17,260 अपना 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 लेके चलने को पाच मिनट के time frame के अब आप देखिए तो यह आप यहाँ पर देख सकते हो कल के particular market में कल के market में जैसे ही gap up गगा तो आप यहाँ पर देख सकते हो positive sentiment था चलिए positive sentiment था that then also I was waiting budget के बाद budget जैसे खतम हुआ budget चल रहा था तब market उपर गया and जैसे ही trend line को touch किया जैसे ही trend line को touch किया आप देखिए जो डोजी type of candle या आप spinning top candle बनने लगे हैं उसके बात सीधा यहाँ पर downfall हमें देखने मिला है इसी के साथ दो confirmation देख एक ही confirmation के basis में कभी भी enter नहीं करते हैं जब तक high conviction trade नहीं मिलता के yes यहाँ पर market नीचे जाही सकता है तो ही हम enter करते वरना हम enter नहीं करते हैं अब second confirmation मुझे क्या मिलना आप आप देखिए आप देखने मिला है तो इस नहीं बड़ी रैली तरी साढ़े 400 पॉइंट के आज पास हमने आपर इस मूव को हमने capture किया है सो आरे से जब है बर 20 की नीच होता है अब सब हम इसे क्याते कि oversold हो चुका है अब यहां से हमें बाहर निकल जाना चाहिए मैं आपर consider करता हूँ क्योंके मैंने आप इस position को hold किया था 20 RSA तक तब भी आपर मैंने wait किया था इस candle के high break होने का जैसे candle का high break हुआ I was out of my position तो इस तरह से आप easily simple अपना setup रखिए जादा आपको complicated नहीं करना है जितना जादा complicated करोगे उतना ही जादा आपकी confusion है आप बढ़ेगी अब आप देखिए अब target कैसे set करते हैं Fibonacci basis पर हाप आप target set कर सकते हैं यहां से market नीचा रहा था first target second target अपना जो stop loss हो तो आप trail करते ही आप देखिए अग्जाक्ली 100% पर आके रोखा था 78 को ब्रेक किया 100 पर जैसे ही आया यहां पर support लिया इसके बाद में हापर हमें bounce back देख नहीं निकला इसके नीचे close रहा है इस trend में हमें और हमें देखने मिल सकते और इस trend line को break नहीं किया है अभी भी market is trend line के नीचे trade रहा है जो है कि आपर major trend line में कहूंगा तो अगर इसे break नहीं करता है तब हमें और नीचे market continue होते हुए दिख सकता है यहां तक fit से दुबारा market redress करते हुए भी हमें देख सकते हैं 17,900 के आसपास तो यह था मेरा market का आज का old view अब और भी हापर videos लेंगे अदानी के related के क्यों आपर market में क्या हुआ अदानी के stocks और कितने नीचे जाज़के हैं यहां पर हम अदानी के stock buy करें यह सारी चीज़ा हमें आपर लेखे हैंगे आप सभी के लिए कल के video okay so I hope that आप पर यह वीडियो यह आनालीजिस आपको पसंद आया होंगे and please focus on learning अपर नहीं अपर मैंपको इनालीजिस के video बता है इसके ओपर आपको कोई भी आपंप संद आपदाना है It is only for the knowledge purpose so we are not the SEBI registered adviser It is only for the knowledge purpose I am not giving you a recommendation नहीं मैं आपको आपको आपर खरीद ने को कह रोग barrier अहीं मैं आपको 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 आपर गीजने को कह रोगर जो भी आपको लेर्निंग आपको नहीं पता इंडिकेटर्स बहुत सारी प्रिलिश पढ़ी है हमारे यूट्यूब चैनल के उपर चाहिए अपना टाइम इंडिकेटर्स को सीखिए स्पैड़ेजी सीखिए और उसके बाद अप्रेट किजिए यू विल सी लॉट अफ चींज तो चलिए आज के वीडियो में वाज इतना है किसी और नई वीडियो में